अगर आप लोगों का भी जमीन संबंधित कोई भी समस्या है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं, वीडियो के माध्यम से जवाब देने का प्रयास करेंगे। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे जो फेसबुक यूज करते हैं तो फेसबुक पे जाइए, लिखिए computer key99, ऐसा इंटरफेस मिलेगा, लाइक कर लें, अपने दोस्तों को भी बिल्कुल सजेस्ट करें, इसको जो है इनवाइट भेजें। और क्या कहते हैं, आप मैसेज कीजिए, मैसेज का 100% रिप्लाई देंगे। आप जो जैसे ही देखेंगे, देखने के बाद हो सकता है थोड़ा सा विलंब हो, बहुत लोगों का मैसेज है, लेकिन 100% रिप्लाई देंगे। आपको क्या करना चाहिए, जमीन से संबंधित अगर कुछ भी समस्या है तो हम जो है 100% रिप्लाई देंगे और आपको बेहतर सलाह देंगे कि आपको क्या करना चाहिए, कैसे जो है अपना सुधार करना चाहिए, क्या तरीका है। बहुत लोगों को जानकारी के अभाव में जो है बहुत चीज़ का जानकारी नहीं होने के चलते उनको पता नहीं चल पाता और किसी से पूछने के बाद भी कोई जल्दी बताना भी नहीं चाहता है, तो इसलिए वो चीज़ जो है अधूरा रह जाता है। इसलिए जो है आप बिल्कुल पूछिए। देखिए, ये सौरभ कुमार जी पूछ रहे हैं, अरे भाई रिटर्न का पेपर क्या होता है भाई, प्लीज प्लीज हम आपको बता देते हैं। देखिए, रिटर्न का पेपर सबसे पहले क्या होता था कि 1905 के बाद जो सरकार के पास जमीन था ना, सरकार के पास जो जमीन था वो दिया गया जमींदार को, जमींदार को। अब मतलब जमीन खेती करने के लिए, खेती करने के लिए जमींदार को दे दिया गया, ठीक है। मतलब 1905 के बाद जो भी जमीन हुआ और उसमें रिटर्न पेपर बना दिया गया। बाद में खतियान में भी खास बना दिया गया, खतियान में भी खास बना दिया गया, ठीक है, रिटर्न टाइप, रिटर्न पेपर के साथ। अब सरकार उसको वापस ले सकती है, ये बात समझिए। वो आपको दिया था खेती करने के लिए, अब फसल उगाने के लिए, ठीक है, फसल जो है के लिए, लेकिन जो है अब वो सरकार जो है वो, वो को रिटर्न करना ही वो जो होता है रिटर्न का पेपर होता है, ठीक है। अगर कुछ आपका और है सौरभ जी तो आप हमको फेसबुक पे जो है उस मैसेज कीजिए, हम रिप्लाई करेंगे। अगर आप पेपर का फोटो भेज देंगे, अगर ऐसा कुछ है तो हम और आपको तो हम और आपको बेहतर तरीके से जानकारी दे सकते हैं। अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है, ये पुनीत जी पूछ रहे हैं, पुनीत कुमार, मेरे दादाजी का जो है पुराने जमाने खतियान खो गया है, क्या करें? देखिए, पुराना जमाना का खतियान खो गया है तो निकाल लीजिए, ठीक है, निकाल लीजिए। जो पुराना डिस्ट्रिक्ट है ना, पुराना जिला, जो आपका जिला है उसका जो 1905 के पास समय का पता कीजिए कि वही जिला था कि कोई और था। अगर वही था तब तो उसी कार्यालय में मिल जाएगा, नहीं तो अगर जो उस पुराना जिला कोई होगा जो, तो वहां पे आपको डिस्ट्रिक्ट कार्यालय में पुराना खतियान के लिए आवेदन करने के बाद जो खतियान मिल जाएगा। ये पूछ रहे हैं कि प्लीज आप अपना ईमेल आईडी देना, जो है ना आप बिल्कुल जो है ना आप जाइए इन्फ, ऐसे लिखिए इन्फो, इन्फो कंप्यूटर है ना, computer key99 और at the rate of Gmail dot com, ठीक है, ऐसे है, इन्फो लगा दे दीजिएगा यहाँ पे ये जो पहले। और जो है आप, आपको हम बता देते हैं सबसे देते हैं सबसे पहले कि अगर आप जो है आ, क्या कहते हैं ईमेल से अच्छा है फेसबुक पे आप मैसेज कीजिए, सिंपल है प्रोसेस, आप मैसेज में जाएंगे वहां से मैसेज कर सकते हैं और जो है हम उसका 100% रिप्लाई देंगे। अगर कुछ भी समस्या है तो आप पूछिए।
अगला ये पूछ रहे हैं, सर मेरा केवाला है उन्नीस सौ इकसठ का और उस जमीन पे अभी तक मेरा जो है दखल है, तो क्या हम उस क्या केवाला के आधार पे मोटेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं? कीजिए, क्यों नहीं कर सकते हैं। अगर उन्नीस सौ इकसठ का जो होगा तो पुराना से आपका केवाला होगा। सबसे पहले खाता खेसरा पुराना है, नया वाला डाल दीजिएगा, नया वाला, ठीक है, नया वाला डालिएगा। देखिए समस्या है, ऐसा बात नहीं है, देखिए हो सकता है कि रिजेक्शन भी हो जाए, हम ये नहीं बोलते हंड्रेड परसेंट हो जाएगा, ठीक है, लेकिन सीओ पे डिपेंड है, सीओ साहब पे डिपेंड है, सीधी बात आप समझिए, चाहेंगे तो कर सकते हैं, लेकिन पुराना कागजात का अधिकार किसी भी अधिकारी को नहीं है, वो डीएम हो उससे या जो भी है, मतलब एक आप बात समझ रहे हैं ना, पुराना कागज का जो अधिकार है, मतलब एक तरह से, ठीक है, जो है डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट है उनके पास बहुत हद तक पावर है, लेकिन पुराना जो है अब वो नहीं, बहुत सब पहले की बात है, तो उसका सुधार का जितना काम दे दिया गया ना, बात समझ रहे हैं ना, वो जज के पास दे दिया गया, सब जज के पास दे दिया गया, डिस्ट्रिक्ट जज के पास दे दिया गया, तो इसलिए वहीं पे अब केस फाइल होता है, उसके द्वारा जो भी समस्या होता है। लेकिन आपको क्या करना कि आपका अपना जो जमीन है ना उसको ऑनलाइन के लिए डालिए, ठीक है, ऑनलाइन के लिए डालिए, और जो भी इसमें खाता खेसरा जो भी है, मतलब पुराना वाला, उसमें सब जो उसका जो नया बना वो डाल दीजिए, नया वाला डाल दीजिए और उसको दाखिल खारिज किया, और आप उसका कॉपी लेके पूरा जो है जाइए जो है सीओ साहब के पास, उसका कॉपी भी जो आपका पुराना के वाला है उसका कॉपी और सब कुछ जो है वहां पे डाल दीजिए। अपलोड पुराना वाला ही कीजिएगा, ठीक है, और सारा कुछ डालने के बाद देखिएगा हो वहाँ पे आपका वो प्रोसेस में तो चला जाएगा, चला जाएगा, प्रोसेस में जाने में दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। और वेरिफिकेशन जो होता है कर्मचारी के साथ होता है, सीआई, कर्मचारी और सीओ, तीन आदमी का वेरिफिकेशन होता है। तीनों के पास डॉक्यूमेंट दीजिए कॉपी, और जाके मिलिए और बताइए समस्या, बिल्कुल दाखिल खारिज होगा, क्यों नहीं होगा, है ना। सरकार भी इसलिए जो है नया नियम अभी आ गया कि अब जो रजिस्ट्री होगा तुरंत दाखिल खारिज होगा, तो इसीलिए कि सरकार भी चाहती है कि जमीन का दाखिल खारिज हो, मतलब दाखिल खारिज नहीं होता है तो जमीन का में जो है एक तरह से फ्रॉड होने का चांस होता है, कोई पुराना मालिक दोबारा उस जमीन का रजिस्ट्री कर दे, ऐसा भी हो सकता है। सोनू कुमार पूछ रहे हैं जवाब तो देते नहीं है, दस बार रिप्लाई किए। सोनू जी बिल्कुल आप जाइए, फेसबुक यूज करते हैं तो लिखिए कंप्यूटर, computer key99, वहां पे मैसेज कीजिए, मैसेज कीजिए, बिल्कुल देंगे। और बहुत बहुत दुखी की बात है, आपने दस बार किया और जो है नहीं ले पाए, बहुत लोगों का कमेंट रहा। लेटेस्ट वीडियो पे बिल्कुल कमेंट कीजिए, हम जरूर जो है, जरूर जो है आपको रिप्लाई करेंगे। अगला सवाल है कि सर अगर रैयत का खत, जो है का, का नाम खतियान है तो क्या जरूरी है कि उसका नाम रजिस्टर टू में होना चाहिए? देखिए रजिस्टर टू जो अगर रैयत का जो है आपका जो भी खतियान है तो खतियान का इंफॉर्मेशन ही रजिस्टर टू में जो है होता है और बिल्कुल रहना चाहिए। अगर नहीं है तो मतलब कुछ छूट गया या दिक्कत है, कहे कि जो आपका इन्फॉर्मेशन है वो कर्मचारी रजिस्टर टू से ही देखेगा, तो इसलिए वो चीज़ वहाँ पे कम से कम मेंशन रहना चाहिए। कहीं कहेंगे ना वो खतियान का ही एक तरीके का इन्फॉर्मेशन रहता है, तो वो जरूरी है कि वहाँ पे रहे। अगला सवाल है सर प्लीज बताइए कि उन्नीस सौ पैंसठ का खतियान कैसे निकलता है, और प्लीज है ना, क्योंकि हमारे पास जो है सिर्फ 1908 का खतियान है, ठीक है, और 1965 वाला खतियान कैसे निकालें। देखिए 1965 वाला खतियान अभी ऑनलाइन अवेलेबल है, ठीक है, ऑनलाइन जाइए, ऑनलाइन जो है पेपर छोड़ के बाकी सारा जगह ये ऑनलाइन पेपर वैल्यू, वैल्यू है उसका, तो ये आपको निकल जाएगा 1965 वाला, ये ऑनलाइन है। I R C dot B I H dot करके N I C dot N I C dot N, I R C site है, dot B I H dot N I C dot in करके आप जाइएगा तो आप जो है खतियान देख सकते हैं अगर आप बिहार से बिलोंग करते हैं तो। अगला जो ये दीपक जी पूछ रहे हैं कि प्लीज़ आप अपना ईमेल आईडी देने का कष्ट करें, तो है ना दीपक जी शायद है ना ईमेल आईडी जो है ना पहले हम एक मैं आपको बताया है, ठीक है बता देते हैं। आप जो है इन्फो जाइए, info computer computer key ninety nine Gmail dot com है। आप कंप्यूटर की जो है नाइन्टी नाइन फेसबुक पे सर्च कीजिए, फेसबुक पे मैसेज कीजिए, सबसे बेस्ट ऑप्शन है, वहाँ पे जरूर रिप्लाई देंगे। जय शर्मा जी पूछ रहे हैं सर क्या हम ऑनलाइन केस फाइल कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं, यहाँ पे बिहार में अभी ये सब इतना अभी लग्जरी सिस्टम नहीं है। फ्यूचर में जय शर्मा जी जरूर आप करेंगे और आपके जो बच्चे होंगे वो ज़रूर करेंगे। आ, कहे कि, आ, कहे कि, आ, जो हमारे दादा थे वो एक समय में क्या कहते हैं, आ, जो है ऑनलाइन नहीं देखे थे और पिताजी ऑनलाइन पैसा जमा कर लिए और आप जो है नेक्स्ट जनरेशन जो है वो एक तरह से ऑनलाइन अब ज़मीन रसीद सब कुछ होता जा रहा है, फॉर्म जो भी है, लेकिन आगे की फ्यूचर में online case file, online case में जो है एक तरह से पेशी भी हो सकता है ऑनलाइन हो जाए, ठीक है। तो क्या हम आरटीआई के थ्रू जो खतियान का कॉपी, तो खतियान का कॉपी अगर आपको नया निकालना है तो आप ऑनलाइन निकाल लीजिए, नहीं तो आप डिस्ट्रिक्ट कार्यालय से जो है बिल्कुल निकाल सकते हैं, क्यों नहीं निकाल सकते हैं। अगला जो सवाल है कि जिस जमीन पर टाइटल सूट चल रहा है ना, उस, उस जमीन का जो है जवाब बंदे मेरे नाम से है, ठीक है, वो, वो मेरे नाम से है और खतियान का हिस्सा मेरा है, ठीक, खतियानी हिस्सा मेरा है। देखिए देखिए टाइटल सूट अगर जमीन पे चल रहा है ना और अगर वो खतियानी आपका हिस्सा है तो उसका कुछ फर्क नहीं पड़ता, मतलब आप स्पष्ट नहीं किए किस विषय में। अगर सर्वे की बात है तो हो सकता, सर्वे की बात है तो हो सकता है कि सर्वे में वो जो अभी वर्तमान स्थिति है वही हो जाएगा, उसमें टाइटल से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। टाइटल का डिग्री होने के बाद फिर भी सर्वे में सुधार कर दिया जाता है, मतलब कोर्ट का डिग्री होने के बाद उसमें सुधार पॉसिबल होता है, ठीक है। अगर आप लोगों का भी जमीन संबंधित कोई भी समस्या है तो कमेंट करके पूछिए, हम वीडियो के माध्यम से जरूर जवाब देंगे। आप चाहें तो फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें और चैनल को पहली बार अगर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए।